है तो भॉत पर हमको पूली होदय कोशेंस मिलते हैं कि हमें सिसका एक इसलिशन निकालना है तो वह सब जो SYSTEM होता है एटफद मशीं होता है तो उसको समझ लेते हैं कैसे बनाना लाकित है तो समझते हैं यह थीए ऐसा कोई हमारा सिस्टम होता है सबसे पहले यह एक पुली होता है ऐसा पुली है इसको बोलेते dauernbil ऐसको बोलेते हैं असकुकर देैं मास्स टूढ़ किया है एक अंग्सलेज भूलिये खिए और सिस्टम हो मान लेते हैं कि एम 2 बढ़ा है म tienes एक एक और स्लेस्पुली है ठीक है जैसा भी है एक अब देखो हमको क्या करना होता है इसे इस में हमको बस इसका एब बेदी बनाना होता है hr body diagram दोने मास का ठीक है देखो क्या स्थ या स्वेटि रहे होते हैं देखो मास 1 को देखो यह मास1 ठीक हो आप यह एक समय यह पार चीसमय मैंबंची सटेंशंट देखो एसा यह लगर है और एक लगर है यह लग रहे है टेंशेद लेकर ठीक है इसका FBD बनाना है तो देखो second law motion Newton second law motion लगा लेते हैं net force कितना होता है second law motion क्या थे force equals to mass times acceleration ऐसा होता है देखो इसमें net force कैसे लगेगा मास्टू को देखो इसमें भी m2g लग रही है force और सुप्स्ट्ट्रेश्ट्र लग रही है में होगा तो हम लोग बोल सकते हैं मास 1 के केस में नेटफूर का सब्सक्राइब बढ़ा होगा टेंशन का फूर्स बढ़ा होगा मदी से तो टी माइनस एंवन जी इक्वल स्टू मास का एंवन ए ठीक है यह हो गया इसको नोग बोलेते हैं फिर्स्ट इक उसे प्रकार सेकेंड जो मास है उसका भी फ्रीबॉट डिग्राम मना लेते हैं यह है एंटू इसमें टैंशन लाग रहा है उपपर और ग्राविटी का फूर्स लाग एंट सब्सक्राइब का है नहीं एक वागा मास एक्सलेड़ाइशन इसको बोलों थे हैं और और क्या करेंगे दोनों को एक्वेशन को add कर लेते हैं तक दोनों को अट कर लेते हैं तो मैं कर दिखाता ओं एडिंग चलो एड़ 1 एड़ 2 लिख देता हूं मैं एड़ 1 एड़ 2 देखो क्या होगा इसको देखो दोनों को जब एड़ करेंगे साथ में देखो इसमें भी T है इसमें भी माइनस T है दोनों कैंसल हो जाएंगे और यह M2G यह माइनस M1G देखो लिखके दिखा रहो T माइनस M1G प्लस M2G माइनस T ठीक है और M1A प्लस M2A ऐसा है देखो यह T यह T कैंसल ठीक है M2 माइनस M1G M2 माइनस M1G यहाँ प्लस M1A कॉमा निकल गया अब क्या हो जाएगा देखो अगर इसका acceleration हम चाहते हैं जानना इसका कैसे जान सकते हैं देखो यह नीचे आ गया तो acceleration क्या हो जाएगा M2 माइनस M1G divided by M2 प्लस M यह इसका acceleration तो इस सिच्टम का acceleration ऐसे नहीं कलता है अब हमको मालों टैंशन जानना है तो टैंशन क्या करेंगे इस acceleration की value को किसी भी एक equation में डाल देंगे अब डाल के देखो आपको टैंशन की value निकल जाएगी वैसे मैं उसको अगले वीडियो में बना हुआ हुआ और इससे लेटेड हम लों questions करेंगे अब एक लिए इतना जालों कि अगले वीडियो में यह भी देखेंगे कि एक ट्रिक कैसे इस questions को ट्रिक से बनाना है ठीक है झालों कि एक ट्रिक से लेखेंगे वीडियो में बनाना है